तो जो ये और्चड है मोहित बईया का तो ये मोहित बईया का डेम और्चड है जहाँ पे इनके पास 130 प्लस एपल की ब्राइटिया है जो एक बहुत ही बड़ी बात है कि कि इनके पास 130 प्लस सेब की ब्राइटी आए तो जब हमारी मोहित बईयर से इस बारे में डिसकस हुई तो उनका यही कहना था कि हर साल नहीने ब्राइटी आएगी तो हम ब्राइटियों की होड के पिछे नहीं जा सकते तो इसके लिए हमारे पास एक डेमो ओर्चिड होना चाहिए ताकि आपको जब भी किसी भी ब्राइटी को अपने ओर्चिड में लगाओ तो उससे पहले आपके पास आपको दो से तीन प्लांट में उसकी प्रफॉर्मस देखनी चाहिए कि दो तीन प्लांट को लगाके या फिर टॉफ काफ्ट करके तो उसके बाद जो भी ब्राइटी आपके एलिवेशन हो या जिस भी ओर्चिड में प्रफॉर्मस अच्छी करती है तो उसके बाद उननी दो तिन ब्राइटी को आपको अपनी ओर्चिड में बहुत जादा लार्स केल पर बर्क करना चाहिए तो बाकी मोहित भईया का यही कहना था कि इनको एपल का जो भी इनका एक्स्पिरिंस था जो भी इनकी टैक्टिस थी तो इन्होंने हमें हर एक चीज के बारे में हर छोटी छोटी बाते हमें बताई कि हम लग्की है कि जो मोहित भाई असे के और्चड में हमें जाने का स्वभाग्य मिला तो बाकि आप देख सकते हो कि जातर जिनी भी बागवन भाईयों के स्पेशल मैसिज एडम होस कालर टू के उपर थे कि एडम होस कालर टू में उनके पास ग्रोथ इशू है तो आप देखिए कि मोहित भाई एक पास जो यह प्लांट है तो यह देखिए यह सिडलिंग पे है और यह रूश्टॉक पे है तो यह रूश्टॉक M7 पे है तो उसके बाब जुद भी इनके पास जितना भी यहाँ पे जो इनका डम और्चड है जहां पे 130 प्लस एपल की ब्राइटी आए तो बहां पे आप देख सकते हो कि जहां इनका जो भी काम सिडलिंग हो चाहिए रूश्टॉक पे हो तो हर एक में चैस पर हो सैमिस पर हो गाला हो जो भी जिस भी ब्राइटी पे इन्होंने बर्क किया तो सब में देखिया आप जिन भी बार्ण भाइओ को ग्रोथ के बारे में सवाल था तो आप देख सकते हो कि इनके पास एड़म हो चाहिए उसकी ग्रोथ बहुत ज्यादा अच्छी है और जो सबसे बड़ी बात है जैसे काफी वार्ण भाइओ के हमापास कॉशन काफी एक-दो सालों से काफी कॉशन थे कि प्लांट तो प्लांट क्या डिस्टेंस होना चाहिए और रो तो रो क्या डिस्टेंस होना चाहिए तो जब हम इनके और्चर में गए तो आप देख सकते हो कि उनके बीक टू पृट्ट जो डिस्टेंस है, कहीं पर टू फीट है, कहीं पर थिप्री फीट है, अभी देखियेnik, इनके बाद दो ब्लांट बीक है, इसका डिस्टेंस लगबाग थ्री फीट के आ Lazल मेरे एस पास है, और इसमें चार से लेकर पांच पेटी हर साल ही लेते है तो इन्होंने हमें बताई कि इन दौनों प्लांटों में चार से पांच पेटी वो भी क्वालिटी फूट ही इसमें निकलता है तो बाकी आप ग्रोथ भी देख सकते हों और जिन भी बागनवायों का अल्टा हाईडेंस्टी के लिए जो भी बर्क कर रहे हैं तो वो यह चीज देख सकते हैं कि आपका डिस्टेंस माइन नहीं रखता आपका जो जो भी हमने इन से पूछा कि इसके लिए आपको क्या करना चाहिए जो भी बागनवायों के कॉशन थे अल्टा हाईडेंस्टी और हाईडेंस्टी पर जो भी बर्क कर रहे हैं तो इनका यही कहना था कि आ मचाए जा सके तो अभी आप देखते हो कि इनके पास जिन भी बागनवाय के कॉशन थे एडम और स्कालर्टू के लिए कि ग्रोथ इशू है तो अभी आप देखते हो कि इनके पास चाहे एडम का प्लांट हो चाहे स्कालर्टू का प्लांट हो तो उनमें आप ग्रोथ देख सकते हो. यह देखिए, इनके पास ग्रोथ, वो भी रूश्टॉक पे, सिटलिंग पे तो छलो थोड़ी से ग्रोथ लेनी easy रहते है, बट इनका देखिए, यह सिटलिंग का प्लांट है, और यह साथ ही रूश्टॉक M7 का प्लांट है, और ये दे है स्कालाटू और देखें स्कालाटू में इनके पास ग्रोथ लगवग 2 से लेकर 3 feet के आजपास ग्रोथ है और जिन्मी बागोंबाज के caution थे कि हमारे पास सपर में ग्रोथ नहीं आती है तो वो बागोंबाज़ देख सकते हो कि ग्रोथ को आपने कैसे लेना है कैस ग्रोथ और यहां पर भायों सोचने वाली बात है कि जैसे मोहिद भही आँ requirements के बारे में बता रहे हैं कि जैसे अगर आपके पास यह देखे इसको बोलते हैं hard work के साथ smart work आपके आप किसी में आपके पास यह टूल होना चाहिए कि आपको खला कोई सीली ले जाने की जुरूरत नहीं अपनी एपन आटर में तो आप इसी सीटे ही management कर सकते हो क्योंकि आप अल्टा आइडेंसि भर कर रहे हो कहीं पर आप जमीन उपर निच्छे होती है तो आप हर जगा शिरी नहीं लगा सकते हो तो इसके लिए आपके पास अगर यह टूल है तो इससे देखिए लगबग जो यह प्लांट के जो हाइट है 12 to 15 feet के आसपास है तो उसके बाब जो भी यह निच्छे बैठ के ही इस प्लांट के पूरी ही फ्रूनिंग हिनों ने हमार को दिखा दी कि प्रूनिंग कैसे की जाती है जो भी अगर आप के पास जैसे अल्टा हाइडेंस्टी पर बर्ग कर रहे हूँ आप और आपके पास जमीन ऊपर निच्छे है तो हर जगा सीड़ी लगानी पॉसिबल नहीं है और अकेले ही आप प्रूनिंग कैसे करनी है तो अगर इसके लिए आपके पास यह टूल होना चाहिए ताक कि आप अकेले जाके अपने और्चर में प्रूनिंग कर सको क्योंकि फॉर्ण की तरह हमारे पास एक जगा जमीन नहीं कि बिल्कुल सीधी जमीन कि हमारे पास कोई और्चर में जमीन उपर नीचे होती है तो इसलिए यह चीज हमें यहां पर मोहित भईया से काफी सीखने को मिली कि जूरी नहीं है कि आप हर आचर में जैसे पॉसिबल नहीं है ना ही सीरी लिजाने की तो इसलिए आपने इस चीज का ध्यान देना है और यह मोहित भईया का लड़का अक्की आकर्ष और यह देखिए यह है एडम एडम्स पर तो जिन भी बावन बायों के कॉशन थे कि एडम्स पर की ग्रोथ नहीं है हमने तो चलो खेर मैक्सिमम प्लांट टॉफगाफ्ट किये हो है तो अभी आप देख सकते हो कि रूश्टॉक पे रूश्टॉक पे एडम्स की ग्र अभी आपके पास काफी अची ग्रोथ है तो आप देख सकते हो कि अगर आप सही जगह से नरसरी हो या कलम लाते हो तो आपके पास भी हर चीज अची ही मिलेगी और बाकी कि आप मुहित बजय की प्रैक्टिस देख सकते हो कि जो प्लांट टो प्लांट डिस्टेंस देखे कहीं पे टू फीट के आसपास है कहीं फे थ्री फीट है तो मैक्सिमुम जो हमने इनके पास देखा प्लांट टो प्लांट डिस्टेंस थ्री फीट के आसपास था तो इनका जो हमने इन से बात कि तो इनका यही कहना था कि माई ने यह नहीं रखता कि आप प्लांट प्लांट डिस्टेंस की क्या है आपको बस इसी चीज पर ध्यान देना है जब भी आप किसी भी कहीं भी प्लांटेशन कर रहे हो तो आपको इसी चीज का ध्यान देना है कि हर एक ब्रांच और हर एक फूर तक सनलाइट पहुंचनी चाहिए तो अगर आप इस चीज द्यान देते हों तो और आपको जो भी आजिसे, आपने, किस चीज़ द्यान देना चाहिए तो इनका यही कहना था कि आप रूश्टॉक, Shedling किसी पर भी बर्द कीजिए बट जो है कि आपका महाँ इतुग आपका हर ब्रांज और हर एक फूर्ट तक कैसे आपने सनलाइट को पचाना आए और ये सुपरचिफ फ्रांस का प्लांट है रूश्टॉक पे तो जो मोहित भया का सबसे फैविर जो एपल है वो सुपरचिफ फ्रांस है तो अब आप देख सकते हो और बाकी बान भया हमारी यही कोशी रहते है कि हर एक जो भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं या फिर जितनी भी हम कुछ भी चीज हम नई सिख रहे हैं तो आप लोग तक हर एक छोटी से छोटी बात वीडियो के मादियम से पहुचाए जाते है